परंतु सिर्फ एक अच्छा कंटेंट बनाने से चैनल ग्रो नहीं हो जाता है। एक और भी बहुत बड़ा रीजन है जिसकी वजह से उनका चैनल ग्रो हुआ है। मैं आपको एड वर्ड्स का अपना डेटा दिखाता हूं। ये एडवर्ड्स का मेरा डेटा है। आप ये देखिए कि ये हमारा अंजनी टॉय वर्ल्ड का एड हमने चलाया था। यहां पर हम आते हैं और ये देखो हमें क्या सर्च करना है, ये A D D O C I D, ठीक है, ये हमें यहां पर सर्च करना है जो हमने कॉपी किया था वहां। सर Ankur Warikoo खुद कहते हैं कि उनकी जो एड्स है उससे लोग इरिटेट हो गए हैं, उन्हें गालियां देते हैं कि भाई हम परेशान हो गए हैं। उन्होंने इतना इंटेलिजेंटली करके रखा हुआ है, इस इंटेलिजेंस की वजह से जो उनका मेन चैनल है ग्रो हो गया। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और धमाकेदार वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा। Ankur Warikoo नाम तो सुना ही होगा, सुना है या नहीं सुना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बहुत अच्छे यूट्यूबर हैं, बहुत ज्यादा ग्रोथ मिली है उन्हें बहुत कम टाइम में। और आपको क्या लगता है उनकी ग्रोथ का क्या रीजन हो सकता है कि क्या उन्होंने बहुत अच्छा कंटेंट बनाया जिस वजह से ग्रोथ हुई? एक अच्छा कंटेंट बनाना तो वाकई में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत अच्छा कंटेंट है, मैं बहुत अप्रिशिएट करता हूं उनके कंटेंट को, परंतु सिर्फ एक अच्छा कंटेंट बनाने से चैनल ग्रो नहीं हो जाता है। एक और भी बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से उनका चैनल ग्रो हुआ है, और वही रीज़न, ठीक है, उसमें थोड़ा सा अलग तरीके से हमने काम किया था तो मेरा एक पूरा चैनल बर्बाद हुआ है। अभी पूरी बात चल रही है यूट्यूब की। अगर आप मुझे पहले से जानते हैं तो आपको पता होगा कि मैंने जो जॉब छोड़ी थी वो एडसेंस आर्बिट्राज के कारण छोड़ी थी। ओके, एडसेंस आर्बिट्राज में भी क्या होता है, हम एड रन करते हैं, उससे ट्रैफिक आता है। जब से ये वर्ड एडसेंस आर्बिट्राज मैंने बोला है, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और उन्होंने अजम्पशंस पे बनाए हैं क्योंकि उन्होंने उस पर काम नहीं किया है। आएगा वीडियो आएगा हमारे चैनल पर आएगा, जब इंटरनेशनल ब्लॉगिंग सीरीज खत्म हो जाएगी उसके बाद एडसेंस आर्बिट्राज की भी पूरी की पूरी सीरीज चालू होगी, क्योंकि पहले खत्म हो जाए भाई साहब इंटरनेशनल ब्लॉगिंग की जो सीरीज चल रही है ना, आप लोग जितनी तालियां बजा रहे हैं खत्म तो जाने दो दोस्त, उसके बाद एडसेंस आर्बिट्राज की सीरीज आएगी, तब आपको पता चलेगा कि पूरे डेटा के साथ, जैसे आज हम आपको डेटा खोल के दिखाएंगे, एडवर्ड्स का डेटा खोल के दिखाएंगे कि कैसे हमने एड चलाकर अपने पूरे चैनल को, एक यूट्यूब चैनल को बर्बाद किया था और Ankur Warikoo ने थोड़ा सा ट्विस्ट करके अपने चैनल को ग्रो कर लिया। तो अगर आपके पास पैसे हैं और आप सोचते हैं कि पैसे से ही, सिर्फ अगर पैसा होता तो हम कुछ भी कर लेते, हमारा चैनल हम कितना ही बढ़ा लेते, तो ये सच्चाई नहीं है। आपको सही तरीके से काम करना आना चाहिए। वीडियो चालू करने के पहले मैं आपको एक बात बताऊं कि मैं हमेशा कहता हूं कि गूगल वैसा ही काम करता है जैसे हमारा समाज काम करता है।
आप जिस चीज को देख के इरिटेट होते हो, गूगल भी, मतलब गूगल क्या है, गूगल एक रिप्रेजेंटेशन है ऑडियंस का। मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। अगर आपने फॉर एग्जांपल एक क्रेडिट कार्ड आपको चाहिए नहीं चाहिए कुछ भी है, आपके पास एक फ़ोन आता है, फ़ोन कॉल में कहता है कि सर क्या आप क्रेडिट कार्ड लेना चाहेंगे, फ्री में आपको क्रेडिट कार्ड मिल रहा है। ये बात सुनकर 99% लोग फ़ोन काट देते हैं। क्यों? क्योंकि या तो उनके पास क्रेडिट कार्ड होता है या फिर वो ले नहीं सकते हैं, what ever reason. ये चीज़ें इरिटेट करती हैं। क्या आपको इस तरीके के कॉल आते हैं? कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, क्योंकि मेरे पास बहुत आते हैं, या फिर ऐसे इररिलेवेंट कॉल्स वॉल्स आते रहते हैं। या फिर आपको जब एड्स दिखती हैं तो आप इरिटेट होते हो या नहीं होते हो? Ankur Warikoo की एड्स दिखती हैं कि नहीं दिखती हैं, आप इरिटेट होते हो कि नहीं होते हो, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, क्योंकि आपका फीडबैक मुझे चाहिए। और Ankur Warikoo खुद कहते हैं कि उनकी जो एड्स है उससे लोग इरिटेट हो गए हैं, उन्हें गालियां देते हैं कि भाई हम परेशान हो गए हैं। पर मैं कह रहा हूं कि वही एड कारण है। अच्छा, वो एड किस वजह, किस लिए चलाते हैं? एड चलाते हैं कि उनका कोर्स सेल हो जाए, ठीक है, और उस कोर्स सेलिंग की एड की वजह से उनका चैनल ग्रो हुआ है। ये मैं आपको आज कुछ डेटा दिखाऊंगा जिससे आपको समझ में आएगा। अब पहले मैं डेटा दिखाता हूं अपना, ठीक है। मैं आपको एड वर्ड्स का अपना डेटा दिखाता हूं। ये एडवर्ड्स का मेरा डेटा है। आप ये देखिए कि ये हमारा अंजनी टॉय वर्ल्ड का एड हमने चलाया था, कहीं पे नाम आ रहा है या नहीं अंजनी टॉय वर्ल्ड। ये देखिए अंजनी टॉय वर्ल्ड, बहुत तरीके हमने अपनाए, बहुत तरीके अपनाए, मतलब और भी कुछ एड्स बनाए थे, पर एक लाख सत्रह हजार रुपए हम खर्च कर चुके हैं। आप जब अंजनी टॉय वर्ल्ड देखोगे वो हम पूरा का पूरा यूट्यूब वीडियो फेल कर चुके हैं। एड चलाने के बाद भी हम पूरा फेल कर चुके हैं। अब उसमें हमने क्या किया था, एड चलाने के टाइम पर हमने जो एड चलाई थी, फॉर एग्जांपल अंजनीज, हम अंजनीज टॉय वर्ल्ड जो चैनल था, हमने एड चलाई जिसमें वही चैनल प्रमोट हो जाए, ठीक है। हमने एड में बोला कि भाई, मतलब अंजनीज टॉय वर्ल्ड के एक वीडियो को हमने प्रमोट किया। अब आप देखेंगे कि अगर किसी एक यूजर को एक एड दिख रही होती है, अब एड किसको दिख रही होती है, हमने कहा उस समय फेमस चैनल कौन से थे, I U N P U show, my miss Anand, तो उनकी जो ऑडियंस थी उसके सामने हमारा चैनल दिखता था अंजनीज टॉय वर्ल्ड। अब वो एड है, भले ही हमारा कंटेंट कितना भी अच्छा हो, लोग, लोग अगर I U N P U show, बच्चे भी I U N P U show देखने गए हैं तो वो देखते थे, भले ही हमारा कंटेंट कितना अच्छा, वो आएंगे थोड़ी देर स्पेंड करेंगे और निकल जाएंगे उस वीडियो से। तो उससे क्या होता था, हमारे चैनल का एवरेज वॉच टाइम खराब हो जाता था। और एवरेज वॉच टाइम ही सब कुछ है एक चैनल को ग्रो करने के लिए। तो हमने क्या करा कि डायरेक्ट अपने यूट्यूब वीडियोस को प्रमोट कर दिया। हमने एक लाख से ऊपर आपको पूरा डेटा दिखा दिया, हमने खर्च किया, हमने चैनल को बर्बाद कर दिया। अब हम आते हैं दूसरे साइड पर कि Ankur Warikoo भाई साहब ने क्या किया। Ankur Warikoo भाई साहब अपना यूट्यूब चैनल चला रहे थे, तीन चार साल से काम कर रहे थे, कुछ खास रिस्पॉन्स आ नहीं रहा था, ये आप उनके वीडियोस में देख सकते हैं।
उसके बाद उन्होंने अपना स्टार्टअप छोड़ा और उन्होंने डिसाइड किया कि चलो हम भाई एक आप कोर्स बेचना है, पूरा कोर्स का मैकेनिज्म मैकेनिज्म बना लिया, टीम बना ली, एड्स रन चालू करना चालू किया। जब उन्होंने एड रन चालू किया, अच्छा किस तरीके की एड होती है मैं आपको दिखा देता हूं कि देखिए अभी मैंने संदीप माहेश्वरी जैसे सर्च किया तो मुझे यहां पर दिख रही है Ankur Warikoo सर की एड, ओके। और ये एक तरीके की एड होती है, इसको I think discoverable add कहते हैं, है ना। और एक एड जो होती है कि जो वीडियो में चलती रहती है, नॉन स्किपल, स्किपेबल और स्किपेबल वाली एड। तो जो वीडियो में चल रही होती है ना वो कॉस्टली एड होती है। मैंने बहुत ट्राई किया, पहले Ankur Warikoo सर की बहुत एड आती थी, पर अभी वो एड मुझे दिख नहीं रही है। अभी मुझे इसी तरीके की एड दिख रही है। ये एड सस्ती एड होती है, पता नहीं क्या रीजन रहा होगा कि वो एड बंद करने का, शायद उनके कन्वर्जन अब नहीं आ रहे होंगे किसमें, कोर्सेज में। परंतु इस एड से क्या हुआ, आप ये एड देखेंगे कि जब इस एड को मैंने क्लिक किया, आप भी खुद देखना कि ये जो एड रन हुई है सर की, ठीक है, ये चैनल है वॉइस विथ Warikoo, ये Ankur Warikoo जो Warikoo चैनल है, मेन Warikoo चैनल है जिसमें टू या थ्री मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं, उस पर एड नहीं रन हुई है। उन्होंने क्या किया, एक नया चैनल बनाया वॉइस विथ Warikoo और वहां पर एड रन करी। मैंने क्या किया था, अंजनी टॉय वर्ल्ड के ही वीडियो पे एड रन कर दी थी, तो डायरेक्ट नेगेटिव इंपैक्ट आ गया। अब जब एड आप किसी को दिखाते हो, ये ये माना गया है कि 90% लोग कोई चीज अगर आप बेच रहे हो तो 99% रिजेक्ट कर देंगे, अगर आप नहीं बेच रहे हो तो 90% चले जाएंगे या बेकार है। पर कुछ लोग होते हैं जिनको वीडियो अच्छा लगता है, या कुछ लोग होते हैं जिनको एड अच्छी लगती है। मतलब अगर आप बाकी लोगों को भी देखोगे जो कोर्स सेल कर रहे हैं, उनके भी कोर्सेज सेल हो रहे होंगे ना, तभी तो एड रन कर रहे हैं, राइट, ठीक है। तो कुछ लोग होते हैं, जैसे क्रेडिट कार्ड का भी हमारे पास कॉल आता है, तो कोई तो एक व्यक्ति <laughs> होता होगा ना जो क्रेडिट कार्ड लेता होगा साहब, तो कुछ तो कन्वर्जन्स होते हैं। तो आप जब एड किसी को दिखाओगे तो मेजॉरिटी जनता उसको रिजेक्ट कर देगी। जैसे अंजनी टॉय वर्ल्ड में चैनल को ही पूरा रिजेक्ट कर दिया और चैनल डंप हो गया। यहां पर उन्होंने रिजेक्ट किसको किया, इस पर्टिकुलर चैनल को रिजेक्ट कर दिया। अब यहां पर आप देखेंगे इंटेलिजेंटली इन्होंने कैसे ऐड चलाई। ये वीडियो है अनलिस्टेड, ठीक है, ये आपको कहीं भी जब चैनल जाओगे ना, ये खोलोगे वॉइस विद Warikoo आपको नहीं दिखेगा। जब ऐड पे आप क्लिक करोगे तभी आपको इस तरीके की ये चीज दिखेगी। तो इन्होंने क्या किया कि जो भी नेगेटिव चीजें थी, जो नेगेटिव चीजें हुई वो किस चैनल के साथ हो गई, वॉइस विद Warikoo के साथ हो गई। देख रहे हैं कि इतनी ऐड चलाने के बाद भी कुछ खास ग्रोथ हुई नहीं इस चैनल की। परंतु कुछ लोग जो इंप्रेस्ड थे वो सर्च करने लगे, साहब Ankur Warikoo कौन है। जब वो सर्च किए तो उन्हें उनका मेन चैनल दिखा Warikoo, जहां पर उनका कंटेंट, Warikoo सर का कंटेंट बहुत अच्छा कंटेंट था और वो उनका कंटेंट कंज्यूम करने लग गए। तो उनका जो चार साल में चैनल नहीं चल रहा था, अचानक से वो हाइप कर गया, बढ़ गया बिल्कुल चैनल की, ऐसे इस तरीके से भाग गया। ओके, आप समझ रहे हैं क्या हुआ। सेकंड मैं आपको और बताऊंगा। अच्छा, अब जब आप ऐड देखते हो तो आप ऐड देखने से इरिटेट होते हो या आपको लगता है कि यार इससे कुछ सीखा जाए? क्योंकि मेरा मानना है कि मैं सीखने में बिलीव करता हूं। ओके, जब एड रन होती है, आप देख रहे हैं कि मैं इतनी मगजमारी भी कर रहा हूं कि यार देखो ये अनलिस्टेड है, ये क्या, आगे आप देखना कि मैं सीखने के पर्सपेक्टिव से कर रहा हूं कि अब यहां पर मैंने Ankur Warikoo सर की तो ये जो स्किपेबल वाली एड है ये तो मुझे नहीं कहीं पे मिली, तो अब मैं एक सैंपल देता हूं कि इस तरीके से जैसे एड चलती है तो ये कहां पर है, कहां पर जाती है, कैसा होता है, मैं आपको बताता हूं। अगर ये एड चल रही तो आपको पता नहीं चलेगा कि ये किस चैनल को टारगेट कर रही है, ठीक है ना। तो आप इस, अगर आपको देखना है पर्टिकुलर कि कोई एड चल रही है तो वो अपने मेन चैनल को प्रमोट कर रहा है या फिर उसने एक अलग से यूट्यूब चैनल बनाया, तो वो देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये जो एड आती है इस पर राइट क्लिक करना पड़ेगा और आना पड़ेगा कॉपी डिबग इन्फो। ओके, जैसे ही आपने किया, आप नोटपैड पे आए और ये पूरा का पूरा कोड इस पे डाल दें। अब यहां पर आपको क्या करना है, एक चीज यहां पर हम आते हैं और ये देखो हमें क्या सर्च करना है, ये A D D O C I D, ठीक है, ये हमें यहां पर सर्च करना है जो हमने कॉपी किया था वहां सर। और जैसे ही ये सर्च हुआ हमें इसके सामने जो कोड मिलेगा, ठीक है, ये खोलना है। आप कोई सा भी यूट्यूब वीडियो खोलें, ठीक है, यहाँ पर आते हैं, कोई सा भी यूट्यूब वीडियो हम खोलते हैं और यहाँ पर सबसे पहले इसको पॉज कर लेता हूं मैं, और यहाँ पर watch V is equals to के बाद में जो रहता है उस कोड को हम पेस्ट करें और एंटर मार दें। ओके, जैसे ही हम एंटर मारेंगे आप ये देखोगे कि ये एड, ठीक है, ये देखिए Hostinger की एड रन हो रही थी और यहाँ पर ये देखिए होस्टिंगर की ऐड क्या है, मेरे ही चैनल को होस्टिंगर वालों ने टारगेट कर रखा था, तो यहाँ पर होस्टिंगर की ऐड दिख रही है, पर आपको पता नहीं चल रहा है कि यूट्यूब चैनल कौन सा है।
Creating a website can be complex.
इनफैक्ट जब आप यहाँ पर भी क्लिक करोगे तो उनकी वेबसाइट पे चला जाएगा, पर आपको जब यूट्यूब पे ऐड चलाना होता है तो आपको वीडियो एक एक वीडियो एक यूट्यूब चैनल बनाकर रन करना होता है। तो होस्टिंगर वालों ने तो क्या कर रखा है कि देखिए उन्हीं के चैनल पर ही ये ऐड रन करके रखी है, पर ऐड डाल के रखी है, पर अनलिस्टेड कर रखा है। अब ये लोग भी इतने शातिर नहीं हैं होस्टिंगर वाले, इन्हें भी एक अलग यूट्यूब चैनल बनाना चाहिए था। अब इनका भी आप यूट्यूब चैनल देखेंगे कि बिल्कुल भी ग्रो नहीं हो रहा है, उसका मेन रीजन यही हो सकता है इन्होंने जो ऐड बनाई है ना अपने मेन चैनल पे ही बना दी है, तो जो नेगेटिविटी भी आ रही है वो सारी इसी में आ गई, इसलिए चैनल ग्रो नहीं कर रहा है। अगर ये इसके लिए अलग यूट्यूब चैनल बनाते तो सक्सीड हो जाते। दूसरी गलती ये क्या कर रहे हैं आप देखेंगे यहां पर जो ऐड आ रही थी, ये देखिए add में ये जो कमेंट्स हैं, ठीक है, ये ऑन है, सिर्फ तीन ही कमेंट दिख रहे हैं, पर आप जैसे देखिएगा कि वारिकू सर की जो ऐड है ये यहां पर कमेंट्स ऑफ हैं।
Creating a website can
क्यों ऑफ है, कभी आपने सोचा? क्योंकि इसमें गालियां पड़ रही होती हैं। जो ये जो वीडियो देख रहा होता है ना, जो एड देख रहा होता है, वो गालियां दे रहा होता है, समझ रहे हो? और वो गाली दे दा के, तो ये नहीं चाहते कि वो एड, क्योंकि एड अगर आपको दिख रही है और कमेंट्स ऑन होंगे, नीचे अगर गालियां दिख रही होंगी तो आपकी कोर्सेज सेल नहीं होने वाले हैं। तो ये उन्होंने इतना इंटेलिजेंटली करके रखा हुआ है, इस इंटेलिजेंस की वजह से जो उनका मेन चैनल है ग्रो हो गया है। अब वो जो मेन चैनल एक बार जब बूस्ट मिल जाती है और आप कंटिन्यूसली इसमें गुड वीडियोस डालते रहते हो तो आपको फिर ये एड रन करने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों देखा कि किस तरीके से इंटेलिजेंस से Ankur Warikoo सर ने अपना पूरा एड चला के अपना पूरा चैनल ग्रो कर लिया और कैसे मैंने बेवकूफ़ी करके अपना channel Anjani toy world destroy कर लिया। अब आप भी, आपके पास भी एक काम होगा कि जब भी एड आती है आप रन करके देखो कि बंदा मेन चैनल पर ले जा रहा है अपने, या फिर इनडायरेक्टली वो किसी दूसरा चैनल पे बनाकर वो सारी चीजें दिखा रहा है वो एड अपनी, क्योंकि एड रन करने से उसको कुछ फायदा तो हो रहा होता है। एड रन कर से करने का मतलब अलग-अलग लोगों के अलग-अलग पर्पसेस हो सकते हैं। उसका किसी का हो सकता है सिर्फ कोर्सेज ही सेल करना, उसको कोई मतलब नहीं है अपना यूट्यूब चैनल ग्रो करने से, फिर तो ठीक है। पर अगर आपको यूट्यूब चैनल भी ग्रो, ग्रो करना है तो आपको एक एड के लिए एक अलग यूट्यूब चैनल बनाना होगा। तो जब भी अब आपके पास कोई एड आए तो ध्यान से देखें कि किस तरीके से एड रन हो रही हैं। अभी जो हमने आपको चीजें बताई हैं वो ये बताई हैं कि जब आपका यूट्यूब चैनल छोटा हो तो ये सारी चीजें असर करती हैं। अगर आपका यूट्यूब चैनल बड़ा होगा तब उसके लिए एड किस तरीके से काम करेगी, क्या सारी चीजें होंगी, अलग होगी। क्योंकि आपने ये भी देखा होगा कि भुवन बाम ने जब अपनी वेब सीरीज बनाई थी तो उसके लिए भी एड्स रन करी थी, पर उनके चैनल को नेगेटिव इंपैक्ट नहीं हुआ। तो एड का भी अलग-अलग इंपैक्ट होता है कि एक छोटे यूट्यूब चैनल पे क्या इंपैक्ट होगा और एक बड़े यूट्यूब चैनल पे इंपैक्ट क्या होगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप प्लीज कमेंट करके बताएं कि आपके दिमाग के नट बोल्ट हिले या नहीं हिले। हिले तो लाइक कर देना और कमेंट कर देना और बताना कि इस तरीके की Case Study आपको अच्छी लगती है या नहीं। एंड अगेन ये वीडियो छोटा है तो कंपैरेटिवली इसमें कम व्यूज आएंगे। क्यों आएंगे ये आपको अगर जानना है तो हमारा Nahi Chalega वाला वीडियो जरूर देखें, जो आपको आई बटन में दिख रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। पूरा यूट्यूब एल्गोरिदम किस तरीके से काम कर रखा करता है उसको हमने निचोड़ कर उस वीडियो में डाल दिया है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं। और अगर आप मेरी शक्ल पहली बार देख रहे हैं तो मैं हूं Pavan Agrawal और इस चैनल पर ब्लॉगिंग और यूट्यूब से रिलेटेड मैं इसी तरीके के वीडियोस लाता रहता हूं। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.